हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़ेगर है मैं मनोविकार सेख्षरोग सम्मोहन और विसनमुक्ति तग्य हूं महाराष्ट में अकोला में प्रैक्टिस करता हूं यह हमारे दो हस्पिटल है जिसमें हम मनोरोगन तत्मा विसनी लोगों का इलाज करते हैं एक है कि रिष्टदार हमारे तरफ मतलब उनके साथ में भरती रहते हैं और एक बिनारिष्टदार हमारे यहां रहते हैं मतलब पेशन अकेला रहता है और बिनारिष्टदार हम पेशन के बारे में एक मेहना मेरे पास में आई थी करीब करीब 36 साल की उमर और उसका ये complaint था कि वही उसके husband को कोई sex का problem है उसको कमर का problem है और उसके वज़े से करना क्या मतलब क्या किया जाए वो कभी कभी कर सकता है मगर उसकी इच्छा पूरी नहीं होती एक तो जल्दी पतन हो जाता है शिगर पतन होता है या फिर पूरा उसमें इरेक्शन जो है कठोरता शिस्न में आती नहीं है तो जैसा ये लेडि को मतलब ये लेडि को शादी के बाद में problem है वैसा काफी सारे लेडि को शादी के पहले भी problem होता है कि इच्छा तो होती है बहुत होती है sex करने की मगर अभी हमारे समाज में ऐसा तो कोई allow नहीं है कि इच्छा तो बहुत होती है तो फिर वो इच्छा होती है वो दबा दबा के रखना फिर चिर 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 पनाना जैसे महला बोलती मुझे चिर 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 पनाता है जबी कभी कि बोलते हैं मेरी तो इच्छा पूरी होती नहीं है फिर कैसा करू और पिर उसमें जंजट- और काफी सारा तूर करना पड़ता है मतलब दोर है बहार जाना पड़ता है धन्दे के लिए व लॉवल िशन किया बड्यक्रेशन का ए तो खाला ह två मैं करना लेडिस ने शुन करना लेडिस का रहा si लेडिज भी मास्टूबेट करती है, मतलब हस्तमेटून करती है, क्या हाता है कि समझो योनी है, और योनी में समझो ऐसा शिसन अंदर जाता है, तो योनी के ऊपर ये बाजू, यहाँ एक शिसनी का रहती है, लेडिज को, शिसनी का छोटा रहता है, एक पेनिस, वो लेडिज यह जो शिसनिका जो है क्लाइटोरिस उसको स्टिमुलेट करके उसको आनन मिलता है मतलब योनी में सेक्स डालके ऐसा सेक्स करने में लेडिस को जो आनन मिलता है उससे कहीं गुना ज्यादा उसको आनन जो मिलता है वो शिसनिका को चेताओनी करने से मिलता है चेताने से मिलता है तो फिर मैं उनको बोलता हूँ कि एक तो artificial rubber के पेनिस आते है शिसना आते है कि जिससे कोई इजा होंगे ने मतलब कोई जखम ने होंगी बहुत ही वो मुलायम रहता है soft रहता है और वो अंदर डालके आप एक तो sex कर सकते हैं और खुद की इच्छा जो है कामेच्छा उपुरी कर सकते है या फिर शिसनी का जो है उसको आप चेता सकते हैं मतलब उसको stimulate कर सकते है तो उसको stimulate करते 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 बहुत आनन मिलता है और एक समय ऐसा आजाता है कि उस समय एक दम relax हो जाती है लेडी उसको आनन आता है, समाधान मिलता है, शान्ती मिलती है तो लेडिस मास्टिबेट करती है मास्टिबेशन हस्तमेटू लेडिस में होता है वो शिसनिका के चेतावनी से या उसको चेताने से होता है या अंदर कोई रॉट रबर का डालके या ऐसा कोई भी instrument जो है वो rubber जैसा है जिससे कोई जखम ने होंगी वो डालके और फिर कलपना करके कि भी अपन sex कर रहे हैं और उसमें उसको फिर बहुत शान्ती मिलती है शादी के बाद में तो ऐसे problem बहुत कम आते हैं मगर शादी के पहले यदि लेट शादी होती है तो या उमर के 14-14-15 साल के बाद में उसको शेक साना शुरू हो जाता है और समझे उसकी शादी 30 साल के उमर में होती है तो 15-16 साल तक जो इच्छा दबाना पड़ता है जो इच्छा होती है क्योंकि मन कित्ता भी शान्त रखे तभी शरीर जो है वो शान्त बैठने देता नहीं और और फिर उसमें कुछ तभी हरकत हो जाती कम जादा हो जाता है और आशकल तो ऐसा है कि Facebook के माध्यम से WhatsApp के माध्यम से या अलग-अलग मतलब जो Social Media उसके माध्यम से लड़कों से पहिचान हो जाती है डेटिंग करना बाहर घुमना फिर ना और उसमें Sex तो काफी बार हो जात तो फिर उसमें नाम भी खराब होता है character में भी problem आता है उसमें pregnancy आगे तो उसमें भी problem आ सकता है कि pregnancy रही तो तो ऐसे सब यह टालने के लिए best यह है कि लड़कियों ने भी masturbation करना चाहिए जिससे कि उसका मन शानत रहेंगा Sex की इच्छा पूरी होंगी काम इच्छा जोब होगा है एक मतलब यह क्या होगा है जै रिक गवार इकि कि इसमें में बोला हू कि मास्ट्रूबेशन करो अच्छा है मगर हमारे पुराण में आयूरुवेद में ऐसा लिखा है कि ब्रह्मचरिय यही जीवन है विरेयानाष थे मृत्य है तो ऐसा कुछ भी नहीं है वीरयान कुछ प्रेग्नसी होना मतला ऐसे को ऐसे जो कॉंप्लिकेशन है वो लड़कियों में टाले जा सकते हैं तो यह वीडियो जरूर काफी सारे लेडीज में शेयर करो जितनी सारी लेडीज होंगी कि क्या होता है कि लेडीज एक तो मैंने बहना बोली वो आ गए मेरे पास में हिम जैसे काफी सारे लेडीज के जानकारी लेना पसंद ने करती होंगी या शरमाती होंगी तो यह वीडियो काफी सारे आपके WhatsApp ग्रूप के ओपर Facebook के ओपर शेयर करो जा रहा है लोगों को यह फैला कि यह नार्मल है महिलाओ में मास्ट्रूबेशन है टोटली नार्मल है और नार्मल है तो बिल्कुल करना ही चाहिए कोई उसमें गलत नहीं है तो थैंक यू वेरी मच आपको अच्छा लागा तो जरू सब्सक्राइब करो लाइक करो शेयर करो थैंक यू वेरी मच